नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है पाँच अक्टूबर बुधवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। राजस्थान हाईकोर्ट को फिलहाल 50 प्रतिशत कार्यबल के साथ ही करना होगा कार्य। दशहरा आज, नए व्यापार, गृह प्रवेश, वाहन खरीदने का श्रेष्ठ मुहूर्त। पायलट और मैं मिले हैं तो कोई भजन कीर्तन तो करेंगे नहीं। बिना पंजीयन बिक रही ई बाइक्स, कैसे होगी गाइडलाइन की पालना? और बिना फिटनेस के ही चंबल में दौड़ी बोट। और अब खबरें विस्तार से। देश की न्यायपालिका में अपनी मजबूत साख के लिए पहचान रखने वाला राजस्थान हाईकोर्ट पिछले एक दशक से अपनी इसी साख को कमजोर होते हुए देख रहा है। पूर्व सीजेआई एनवी रमन्ना के समय में देश भर के हाईकोर्ट जजों की लगातार नियुक्ति के मामले में भी राजस्थान हाईकोर्ट अपनी जगह नहीं बना पाया। राजस्थान हाईकोर्ट वर्तमान में स्वीकृत जजों के 50 पदों पर 26 जजों के साथ कार्य कर रहा है। अगले माह 10 नवंबर को एक और जज जस्टिस प्रकाश गुप्ता की सेवानिवृत्ति के साथ ही ये संख्या 50 प्रतिशत यानी 25 हो जाएगी। वर्तमान परिस्थितियों में राजस्थान हाईकोर्ट को अपने इसी 50 प्रतिशत संख्या बल के साथ ही कार्य करना होगा। हिंदू पंचांग के अनुसार अश्विन माह के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि पर दशहरा का पर्व मनाया जाता है। ये त्यौहार हिंदू धर्म में विशेष स्थान रखता है। दशहरा पर्व अच्छाई की बुराई पर जीत का त्यौहार के रूप में मनाया जाने वाला त्यौहार है। इसी तिथि पर भगवान राम ने लंका नरेश रावण का वध किया था। दशहरा के त्यौहार को कई जगहों पर विजयदशमी के नाम से भी जाना जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार दशहरे का पर्व एक अबूझ मुहूर्त है, यानी इसमें बिना मुहूर्त देखे सभी तरह के शुभ कार्य और खरीदारी की जा सकती है। दशहरा पर्व पर शस्त्र पूजा भी की जाती है। अंचल में विजयादशमी का पर्व आज बुधवार को हर्ष और उल्लास के साथ मनाया जाएगा। राजस्थान में सियासी हलचल एक बार फिर शुरू हो गई है। इसकी शुरुआत खुद सचिन पायलट ने कर दी है। पायलट कल कैबिनेट मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास से मिले और खाचरियावास ने इसे स्वीकार भी कर लिया और कहा कि वे मेरे यहाँ आए, हमने साथ में कॉफ़ी के संग गप्पे भी लड़ाए और कुछ चर्चा भी की। डेढ़ घंटे की इस मुलाकात पर खाचरियावास ने मीडिया से कहा, सचिन पायलट मेरे घर आए, उन्होंने डेढ़ घंटे मेरे साथ गप्पे ठोके। आप क्या चाहते थे कि क्या हो? सचिन पायलट क्या मेरे घर नहीं आ सकते? क्या वो मेरे घर आए? हम दोनों ही पार्टी के नेता हैं, कई मुद्दों पर बात हुई। कांग्रेस में हम सब मिलकर काम करते हैं, हम दोनों में इतनी भी दूरियां नहीं हैं। सीकर में ई वाहनों की बिक्री का रिकॉर्ड ऑनलाइन करने सहित अन्य तकनीकी वजहों को लेकर ई वाहनों के पंजीयन नियमों में बड़ा बदलाव किया है। अब बिना पंजीयन ई बाइक बेचने वालों के खिलाफ कार्रवाई हो सकेगी। केंद्रीय मोटर यान नियमों में बदलाव के बाद आदेश जारी किए हैं। इसके तहत ई बाइक एजेंसियों को भी अब ट्रेड प्रमाण पत्र लेना होगा। इसके बाद ही वो वाहनों का बेचान कर सकेंगे। इसके बाद प्रदेश के कई जिलों में कार्यवाही शुरू हो गई।
राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य में हो रही घड़ियाल सफारी इस बार विवादों में है। सवाई माधोपुर के पाली घाट पर होने वाली घड़ियाल सेंचुरी में विवाद का कारण बिना फिटनेस के बोटों का चंबल नदी में दौड़ना है। ये बोट बिना फिटनेस के पर्यटकों की जान जोखिम में डाल रही है, जबकि नियम के अनुसार सभी बोटों का हर साल फिटनेस टेस्ट होना जरूरी होता है, लेकिन इस साल ये फिटनेस टेस्ट नहीं हुआ, जिसकी वजह से यहाँ होने वाली बोटिंग विवादों में है। रेलवे की ओर से एक अक्टूबर को घोषित नई समय सारणी जयपुर जोधपुर जयपुर इंटरसिटी का पाली तक विस्तार करने पर विरोध के स्वर उठ रहे हैं। ट्रेन को जालौर तक बढ़ाने की मांग चल रही थी। राजसमंद से लोकसभा सांसद दिया कुमारी ने रेलवे को पत्र लिखकर पाली तक ट्रेन बढ़ाने का विरोध किया है। दिया कुमारी ने इसे जालौर तक बढ़ाने की मांग की है। उधर जालौर सिरोही सांसद देवजी पटेल इसको लेकर मौन हैं। उन्होंने ना तो रेलवे को कोई प्रस्ताव भेजा है और ना ही ऐसी कोई मांग की है। फिलहाल रेलवे अब असमंजस में पड़ गया है और अब इसे जालौर अथवा पाली विस्तारित करने को लेकर समीक्षा की जा रही है। राजस्थान के महान वीर योद्धा सम्राट पृथ्वीराज चौहान की अष्ट धातु की प्रतिमा गांधीनगर गुजरात में स्थापित होने जा रही है। इस प्रतिमा का निर्माण राजधानी जयपुर के मूर्तिकार महावीर भारती और निर्मला कुलहरी ने किया है। महावीर भारती ने बताया कि ये प्रतिमा 10 फीट ऊंची और 1200 किलो की है। इसे चार माह में तैयार किया गया है। गांधीनगर जिले में 20 से ज़्यादा गांव चौहान वंश के हैं। उनकी अगुवाई में ही इस प्रतिमा को विजयदशमी को शोभा यात्रा निकालकर नगर प्रवेश कराया जाएगा। लंबे इंतजार के बाद राजस्थान और पर्यटन की शान कही जाने वाली शाही ट्रेन पैलेस ऑन व्हील्स का सफर फिर से शुरू होगा। बेपटरी हुआ राजमहल का दीदार 12 अक्टूबर से सैलानी कर सकेंगे। इस ट्रेन में रजवाड़ों के महल की भव्यता करीब से देखने को मिलेगी। राजस्थान पर्यटन निगम की ओर से संचालित की गई ये ट्रेन रेड गोल्डन थीम पर पुनः रिनोवेट की गई है। ट्रेन के डिब्बे बाहर से राजपूताना शैली में नजर आएंगे। वहीं बैठने के लिए सीटें, सोफे नए लगाए गए हैं। इससे पहले 8 अक्टूबर को शाम 4 बजे दुर्गापुरा स्टेशन पर फेम टूर को सीएम अशोक गहलोत हरी झंडी दिखाएंगे। भारत सरकार के जल शक्ति मंत्रालय का पेयजल और स्वच्छता विभाग की ओर से आयोजित स्वच्छता सर्वेक्षण ग्रामीण कार्यक्रम 2022 में उदयपुर जिले ने राजस्थान में प्रथम स्थान प्राप्त किया है, जबकि देश में 60वें स्थान पर है। जिला कलेक्टर ताराचंद मीणा ने इस उपलब्धि के लिए पूरी टीम को बधाई दी और इस कार्यक्रम को और अधिक प्रभावी बनाते हुए राष्ट्रीय स्तर पर उपलब्धि हासिल करने के लिए प्रेरित किया है। जिला प्रमुख सुश्री ममता कुंवर ने भी इस उपलब्धि के लिए सभी के प्रयासों को सराहनीय बताया है। गुजरात के सूरत से पुलिस ने एक एम्बुलेंस से 25 करोड़ 80 लाख रुपए के जाली नोट जब्त किए हैं। मामले में तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। मामला उनतीस सितंबर का है। इसकी जानकारी आज पुलिस अधीक्षक सूरत ग्रामीण हितेश कुमार हंसराज ने दी। उन्होंने बताया कि दो अभियुक्तों के घर से बावन करोड़ रुपए और 12 करोड़ रुपए के जाली नोट बरामद किए गए हैं। पूछताछ में पता चला कि मुंबई से विकास जैन और दीनानाथ यादव ने ये कंसाइनमेंट भेजा था। मुंबई से तीन अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है और जाली नोट बरामद किए गए हैं। सतासठ करोड़ रुपए के जाली नोट नोटबंदी से पहले के नोट हैं।
झुंझुनू जिले में खेतीबाड़ी को अब और मजबूती मिलेगी। एक और जहां जिले में चिड़ावा व मंडावा में दो नए कृषि college खुल गए हैं, वहीं जिले में कृषि विभाग ने तिरालीस नए कृषि पर्यवेक्षकों के पद सृजित कर इन पर नए कृषि पर्यवेक्षक भी लगा दिए हैं। जिले में अब दो सौ तैंतीस कृषि सुपरवाइजर्स के पद हो गए हैं, जिनमें से दो अठारह पदों पर सुपरवाइजर गांवों में किसानों को खेती बाड़ी की नवीन जानकारियां देकर किसानों का सहयोग कर रहे हैं। सहायक निदेशक विजयपाल कस्वा ने बताया कि कृषि पर्यवेक्षकों के नए पद सृजित होने के बाद अब कुल दो सौ तैंतीस पद हो गए हैं। नए सुपरवाइजर मिलने के बाद अब किसानों को खेतीबाड़ी में और अधिक मदद मिलेगी। राजस्थान में चिरंजीवी योजना के प्रचार प्रसार के लिए चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग ने डिजिटल जागरूकता अभियान शुरू किया है। इसके तहत कोई भी व्यक्ति मोबाइल और कैमरे पर वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर चिरंजीवी योजना का प्रचार प्रसार कर सकता है। प्रचार अभियान में सहयोग करने वाले व्यक्ति की वीडियो को अगर सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा देखा जाता है तो सरकार योजना का प्रचार करने वाले व्यक्ति को नगद पुरस्कार देगी। चिकित्सा विभाग ने इस प्रतियोगिता को अलग कैटेगरी में बांटा है। देश दुनिया में पहचान रखने वाले सिद्धपीठ सालासर धाम में इन दिनों मेले जैसा माहौल है। इस लक्खी मेले में हजारों की संख्या में श्रद्धालु पहुंच रहे हैं। सोमवार को दिन भर बालाजी के भक्तों के आने का सिलसिला जारी रहा। राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, गुजरात व दिल्ली सहित देश के कोने कोने से लोग सालासर पहुंचे। मेला ग्राउंड से लाइन में लगकर बालाजी के दर्शन कर रहे हैं। राजस्थान कांग्रेस में चल रही सियासी सरगर्मियों के बीच सीएम अशोक गहलोत अपने निवास पर सपरिवार मंगलवार को दुर्गाष्टमी की पूजा की और वहीं पूर्व डेप्यूटी सीएम सचिन पायलट ने भी दुर्गाष्टमी पर जयपुर आकर शाम को आमेर स्थित शिला माता के दर्शन किए। उनके साथ कई कांग्रेसी नेता मौजूद रहे। मंदिर पुजारी ने उनको चुनरी उड़ाई और माता का प्रसाद भेंट किया। पायलट के साथ विप्र कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष महेश शर्मा व सर्व ब्राह्मण महासभा के अध्यक्ष पंडित सुरेश मिश्रा सहित अनेक लोग मौजूद रहे। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने विजयदशमी पर सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के समाज कल्याण सेवा संवर्ग के पदों का पुनर्गठन कर विभागीय अधिकारियों को तोहफा प्रदान किया है। लंबे समय बाद समाज कल्याण सेवा संवर्ग के पदों का सुदृढ़ीकरण करते हुए चार अतिरिक्त निदेशक, दस संयुक्त निदेशक एवं ग्यारह उप निदेशक सहित 25 नवीन पदों का सृजन किया है। इससे विभागीय अधिकारियों को पदोन्नति के बेहतर अवसर प्राप्त हो सकेंगे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।